दोस्तो क्या आपने बस में सफर किया है और किया भी है तो कितने किलोमेटर किया है आज की इस वीडियो में हम जानेंगे भारत के लंबे बस रूट के वाइरे में चलिए वीडियो को शुरू करते हैं नमबर 15 पर आता है नासीक तुजोदपूर रूट जिसकी कुल लंबाई एक खतर किलोमेटर के आसपास है ये गाड़ी नासीक से वडोदरा वडोदरा से नादिया नादिया से आबूरोड आबूरोड से पाली होते हुए जोदपूर तक जाती है इसे पूरा करने के लिए ब बूबली, बेलगाव, सातरा, पूने, संगमनेर, सिर्डी के पात जाता है इस रूट को पूरा करने के लिए बसेस को 15 गंटे के आसपास टेम लग जाता है इस रूट पर बसेस की टिकड़ की के मत 2000 रूपई से लेकर 3000 रूपई तक है की गई है नमबर 13 बैंगलोल टू इस रूट को पूरा करने के लिए 18 गंटे के आसपास टेम लग जाता है इस रूट पर बसेस की टिकेट की कि मत 1600 रूपई से लेकर 2800 रूपई के बीच में रखी गई है नमबर 12 नाकपूर टू बैंगलोर रूट इस रूट की कुल लंबाई 1092 तक है ये रूट नाकपूर महाराशे से शुरू होकर हिंगन गाठ, पिंबलखुटी, हैदराबाद, अननतपूर और बैंगलोर कनटगा तक खतम होता है इस रूट की कुल लंबाई 1092 खेलोमेटर ह और इसको पूरा करने के लिए बसेस को 18 गंटे तक लग जाते हैं। इस रूट पर टीकिट की कीमत शुरू होते हैं 1,400 रूपई से लेकर 2,000 रूपई तक। नंबर 11 दिल्ली टू काटमांडो रूट इस रूट की कुल लंबाई 1173 किलोमेटर हैं। ये रूट भारत की दिल्ली से होकर नेपाल की काटमांडो तक जाता है। चेन्दे तक जाता है इस रूट को पुरा करने के लिए बसेस को 25 गंटे के आसपास समय लगता है और इस रूट पर गारी के टिकेट की किमत शुरू होती है इस रूट की कुल लंबाई 1330 किलोमेटर है यह आसाम सीलिचर से शुरू होकर गुवाटी, सिलिगूरी, मालदा, बर्दमान, कोलकता वेज बेंगल तक जाता है इस रूट को पुरा करने के लिए बसेस को 36 गंटे के आसपास समय लग जाता है इस रूट पर टिकेट की किमत शुरू होती है इस रूट की कुल लंबाई 1490 किलोमेटर है यह करनादा के बैंगलो से शुरू होकर पूने, मुंबाई, वापी, सूरत, वडोद्रा और गुजदात के आमदाबाद तक खतम होता है इस रूट को पार करने के लिए बसेस को 30 गंटे का समय लगता है और इस रूट पर बस की टिकेट की किमत शुरू होती है 1600 रूपे से लेकर 3 आरूपे तक नमबर 6 दिल्ली तो कोलकता यह रूट 1530 किलोमेटर का है यह रूट शुरू होता है दिल्ली, आगरा, लखनव, धनबाद, बर्दमान और खतम होता है वेज बेंगल के कोलकता में इस रूट को पुरा करने के लिए बसेस को 38 आर्स यह 38 गंटे लग जाते हैं इस रूट पर आपको अगर सपर करना होगा तो आपको 28 रूपे से लेकर 35 रूपे तक तिकेट मिल जाता है इस रूट की कुल लंबाई 1722 किलोमेटरे यह रूट शुरू होता है करनाटा के बैंगलोर से हुबली, कोलापूर, सातरा, पूने, मुंबई, सूरत, वडोद्रा, सोमावत, बालिचा और खतम होता है उदापूर अजस्थान में इस रूट को पुरा करने के लिए बसेस को 37 आर्स लगते है और इस रूट पर टीड कीमत शुरू होती है तीन आरूपे से लेकर 4 रूपे तक इस रूट पर बस को सपर करने के लिए 49 आर्स लगते है और इस रूट पर टीक्र कीमत शुरू होती है एक 1700 रूपे से लेकर 4 रूपे तक इस रूट की लंबाई 1870 किलोमेटर की है यह भारत की दिली से होकर आगरा लकनव गोलकपुर कोटवा भकसाला मालदा एलंगा से होती हुए यह रूट बांगा डिसके ढाका तक जाता है नमबर दो बैंगलोर तु जोतपूर रूट इस रूट की कुल लंबाई एक हज़ार नोसो चलिस किलोमेटर है ये रूट की टिकेट की कीमत शुरू होते हैं एक हज़ाराट सो रूपए से लेकर पास रूपए तक दोस्तों भी जानेंगे नमबर वन रूट के बारे में जो है भारत का सबसे लंबा रूट ये रूट है बैंगलोर तु आजमेर जी हाँ करनडा का राज्य के बैंगलोर से शुरू अगर ये गाड़ी पूने मुंबई एमदाबाद हिमतनगर चित्रडगर बिलवारा होते हु दोस्तों आज के दो हमने देखा भारत के सबसे लंबे बस रूट के बारे में इनके अलावा अगर आपको कोई और रूट पता होगा तो हमें कमेंट में जलूर लिखे और आपका सपोर्ट इसे ही बने रखे दोस्तों इन में से कुछ रूट आभी भी इनेक्टिव झाल झाल झालए में पता है।